नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्ण यादव अभिव्यक्ति शिक्षण संस्थान जयपुर में आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। कल आपको राजस्थान के प्रमुख त्योहार के बारे में कुछ बातें बताई गई थी। कल जो फर्स्ट पार्ट था उसमें आपको बताया गया था कि राजस्थान में सबसे ज्यादा त्योहार कौन से जिले में मनाए जाते हैं, जयपुर जिले में। इस कारण त्योहारों की नगरी किसे कहते हैं? जयपुर को। मंदिरों की नगरी जयपुर को कहते हैं। कल कुछ और भी बात बताई थी, जैसे हिंदी महीने, प्रथम महीना चैत्र, अंतिम महीना फाल्गुन। इसी तरीके से कल मैं आपको त्योहार भी बताया था और त्योहार में कल आपको बताया गया था, आपको सबसे पहले यह पता होना चाहिए कि आपको पूर्णिमा कल कितनी लिखवाई गई थी, यानी फर्स्ट पार्ट में आपको पूर्णिमा लिखाई गई थी तीन। इसके बाद में आपको लिखाया गया था तीज। तीज भी कितनी लिखाई गई थी? तीन। यानी इस तरीके से फर्स्ट पार्ट में आपको छह त्योहार लिखा दी गई। आगे जितने भी जो त्योहार आएंगे वो आपको मैं आगे लिखा रहा हूं। इसके बाद में आज हम स्टार्ट करते हैं और उस महीने का नाम होगा श्रावण का महीना। कल आपको बताया था तीज त्योहारा बावड़ी ले डूबी गणगौर। त्योहारों का आगमन तीज से होता है और अंत गणगौर से होता है। इसी तरीके से जो तीज आती है उसमें कई तीज लिखाई गई थी, आखा तीज, छोटी तीज, बड़ी तीज। तो श्रावण में तीज आती है जो आपको फर्स्ट पार्ट में लिखा दी गई है। और इसके अलावा श्रावण में प्रसिद्ध त्योहार कौन कौन से आते हैं, आपको त्योहारों को इनको क्रम से याद करना है। नंबर एक पर नाग पंचमी, नंबर एक पर है नाग पंचमी। नंबर दो निडरी नवमी, निडरी नवमी। निडरी नवमी। निडरी नवमी के दिन नेवले की पूजा की जाती है। यानी निडरी नवमी के दिन किसकी पूजा की जाती है? नेवले की पूजा की जाती है। एक त्योहार आपको याद करना है नंबर तीन पर है, हरियाली अमावस्या। और एक आपको याद करना है रक्षाबंधन। रक्षाबंधन, और इसी रक्षाबंधन का दूसरा नाम है नारियल पूर्णिमा। नारियल पूर्णिमा। यानी श्रावण के आपको कितने त्योहार याद करने हैं? चार त्योहार याद करने हैं। यानी ये आपको सबसे पहले पता होना चाहिए इसमें, अगर आप ये याद कर रहे हो कि श्रावण के कितने त्योहार, चार त्योहार आपको याद करने हैं। सबसे पहले नंबर एक पर नाग पंचमी, नंबर दो पर निडरी नवमी, नंबर तीन पर है हरियाली अमावस्या और नंबर चार पर रक्षाबंधन। रक्षाबंधन का दूसरा नाम है नारियल पूर्णिमा। आपको क्रम से किस तरीके से याद करना है? मानना कि यह संख्या एक्स है कि श्रावण में सबसे पहले आएंगे नाग। श्रावण आते ही सबसे पहले क्या आएंगे? नाग। नाग को खाने के लिए क्या आएंगे? नेवले। और खाने के बाद चारों तरफ क्या जाएगी? हरियाली। हरियाली आने के बाद बहन अपने भाई के राखी बांधेगी, यानी रक्षा बंधन। आपको दोबारा से बता रहा हूं कि श्रावण में सबसे पहले क्या आएंगे? नाग। नाग को खाने के लिए नेवले, खाने के बाद चारों तरफ हरियाली, हरियाली आने के बाद में बहन अपने भाई के क्या बांधेगी? राखी, यानी रक्षा बंधन। नंबर एक पर है नाग पंचमी, नंबर दो पर है निडरी नवमी, नंबर तीन पर है हरियाली अमावस्या और नंबर चार पर रक्षा बंधन। अच्छा, मैंने इतना ही लिखा है फिलहाल, नाग पंचमी, निडरी नवमी, हरियाली अमावस्या, रक्षाबंधन, यानी ये त्योहार है जो श्रावण में आते हैं, मगर कब आते हैं ये सबसे बड़ी बात है। नाग यहां पर आपको याद रखना है, नाग ज्यादातर नाग कैसे आते हैं? काले। यानी यहां नाग कैसे होंगे? काले। और काले के लिए आप सभी को पता है कि पक्ष कौन सा होगा? कृष्ण। तो यहां आपको याद रखना है, नाग तो आए मगर कैसे आए? काले आए। याद रखना, नेवले भी कैसे? काले। नेवले भी कैसे? काले। अब देखना उत्तर आप ही आगे बताओगे, ये जो चार त्योहार है ये कौन से महीने के त्योहार है? यानी श्रावण। तो यहां पर क्या लिखा जाएगा? श्रावण।
कौन सा महीना? श्रावण। यहां पर भी श्रावण, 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 यानी चारों त्योहार कौन से महीने के हैं? श्रावण। बोलो नाग कैसे? काले। काले के लिए कौन सा पक्ष आता है? कृष्ण पक्ष। कौन सा पक्ष है? कृष्ण पक्ष है। याद रखना, नेवले भी कैसे? काले। काले के लिए कौन सा पक्ष आ जाएगा? कृष्ण पक्ष। कौन सा पक्ष है? कृष्ण पक्ष है। यहां आ रही है पंचमी, तो पंचमी की पांच। यहां आ रही है नौमी, नौमी की नौ। अमावस्या आप सभी को पता है, पहले वाले पार्ट में आपको बताया गया था कि कृष्ण पक्ष की जो पंद्रहवीं तारीख होती है वो क्या होती है? अमावस्या। यानी कौन से पक्ष में आती है? कृष्ण पक्ष में। तो यहां आपको लिखना नहीं है, सीधी सी बात है, यहां अमावस्या की अमावस्या और पूर्णिमा की पूर्णिमा, पूर्णिमा की पूर्णिमा, यानी नाग पंचमी श्रावण कृष्ण पंचमी को आती है, निडरी नवमी श्रावण कृष्ण नवमी को आती है, हरियाली अमावस्या श्रावण की अमावस्या को आती है, रक्षाबंधन श्रावण की पूर्णिमा को आती है। रक्षाबंधन का दूसरा नाम क्या है? नारियल पूर्णिमा। तो इस तरीके से आपने श्रावण के कितने त्योहार याद किए? चार। पूर्णिमा कितनी? तीन। तीज कितनी? तीन। पूरे कितने त्योहार हो गए? दस त्योहार। कितने हो गए? दस। नाग पंचमी का मेला भी बढ़ता है, नाग पंचमी का मेला बढ़ता है। और ये नाग पंचमी का मेला कहां पर बढ़ता है? नाग पंचमी का मेला मंडोर में बढ़ता है। मंडोर कहां पर है? जोधपुर में है। मंडोर कहां पर है? जोधपुर। तो श्रावण के कितने त्योहार? चार। इसके बाद त्योहारों में एकादशी, कई एकादशी प्रसिद्ध है जो परीक्षा में कई बार पूछी जाती हैं। निर्जला एकादशी, देवशयनी एकादशी, जल झूलनी एकादशी, तुलसी एकादशी, देवउठनी एकादशी, आंवला एकादशी। यानी एकादशियों को हम एक साथ पढ़ेंगे, एक साथ याद करेंगे, किस तरीके से याद करना है। एकादशी त्योहार, एकादशी, एकादशी का मतलब होता है ग्यारस। एकादशी के त्योहार सबसे पहले निर्जला एकादशी, निर्जला एकादशी। नंबर दो, देवशयनी एकादशी। देवशयनी एकादशी। जल झूलनी एकादशी। जल झूलनी एकादशी। तुलसी एकादशी। तुलसी एकादशी। देवउठनी एकादशी आती है ना शादी वाली, देवउठनी ग्यारस, देवउठनी एकादशी। और एक एकादशी आपको याद रखना है, आंवला एकादशी। आंवला नौमी भी आती है। तो आपको एकादशी के कितने त्योहार याद करने हैं? छह। सबसे पहले आपको यही याद होना चाहिए कि एकादशी के त्योहार कितने याद करोगे? छह त्योहार। नंबर एक, निर्जला एकादशी। एकादशी का मतलब होता है ग्यारस, द्वादशी का मतलब होता है बारस। तो निर्जला एकादशी। नंबर दो, देवशयनी एकादशी। नंबर तीन, जल झुलनी एकादशी। नंबर चार पर है तुलसी एकादशी। नंबर पांच पर है देवउठनी एकादशी और नंबर छह पर है आंवला एकादशी। आगे की कहानी तभी समझ में आएगी, पहले अपने को ये चारों त्योहार यानी छह त्योहार क्रम से याद होंगे तब। याद करने के लिए मैं आपको एक सिस्टम बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। निर्जला का मतलब होता है इस दिन महिलाएं अन्न व जल ग्रहण नहीं करती हैं कि निर्जला करेंगे देव सहिनी के लिए, निर्जला करेंगे देव सहिनी के लिए जल व तुलसी से, जल व तुलसी से देव को उठाएंगे और सुबह का नाश्ता आंवला से करवाएंगे। निर्जला करेंगे देव सहिनी के लिए, जल व तुलसी से देव को उठाएंगे और सुबह का नाश्ता आंवला से करवाएंगे। किससे करवाएंगे? आंवला से। यानी निर्जला करेंगे देव सहिनी के लिए, जल व तुलसी से देव को उठाएंगे, सुबह का नाश्ता आंवला से करवाएंगे। यानी एकादशी कितनी? छह।
यहां आपको याद रखने इसमें तुलसी काली है। तुलसी कैसी? काली। तुलसी कैसी? काली। काली का मतलब आप समझ गए होंगे कि कौन सा पक्ष होगा यहां पर, कृष्ण पक्ष होगा। कौन सा पक्ष होगा? कृष्ण पक्ष है। छह त्योहार है आंवला एकादशी। जैसा मैं बोलूं उन शब्दों पर ध्यान देना। आंवला एकादशी, एकादशी के त्योहार में लास्ट का त्योहार है आंवला एकादशी। और आप सभी को पता है लास्ट महीना, अंतिम महीना कौन सा आता है? फाल्गुन। तो यहां लिख देता हूं फाल्गुन। नीचे नीचे का त्योहार है, नीचे नीचे का महीना है फाल्गुन, यानी अंतिम महीना कौन सा है? फाल्गुन। एकादशी के त्योहार में जो स्टार्ट करेंगे वो महीना होगा ज्येष्ठ का। कौन सा महीना होगा? ज्येष्ठ। ज्येष्ठ का महीना होगा और पक्ष दो ही होते हैं, या तो शुक्ल पक्ष या कृष्ण पक्ष। यहां आपको याद रखना है जो पक्ष होगा वो होगा शुक्ल पक्ष और एकादशी का एकादशी। एकादशी का मतलब होता है ग्यारस, यानी ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष की एकादशी। ज्येष्ठ के बाद अगला महीना आता है आषाढ़। आषाढ़, ज्येष्ठ के बाद अगला महीना आ रहा है आषाढ़, शुक्ल पक्ष की एकादशी। आषाढ़ के बाद अगला महीना आता है श्रावण। और आप सभी को पता है श्रावण के त्योहार हो गए। कितने त्योहार? चार त्योहार। श्रावण को यहां छोड़ देते हैं तो श्रावण को छोड़ेंगे तो अगला महीना कौन सा आएगा? भाद्र, शुक्ल पक्ष की एकादशी। भाद्र के बाद में आता है आश्विन। आश्विन यहां एक को छोड़ा और यहां पर भी अगर एक को छोड़ दें, क्योंकि पहले एक को छोड़ दिया इससे पहले, अगर यहां पर भी अगर आश्विन को छोड़ते हैं तो अगला महीना आता है कार्तिक। कौन सा आता है? कार्तिक। अगला महीना आता है कार्तिक। और आपको बताया था कि तुलसी कैसी काली, और काली के लिए कौन सा पक्ष होगा? कृष्ण पक्ष होगा। कौन सा पक्ष होगा? कृष्ण। यानी आपको पहले बताया तुलसी कैसी आपको याद रखना है, काली, काली के लिए कृष्ण पक्ष और एकादशी की एकादशी।
यहां कार्तिक नाराज हो गया। नाराज इसलिए हो गया कि आपको याद रखना है, इन सबके जो घरवाली आई, पत्नी आई, वो आई सुंदर, यानी शुक्ल पक्ष में है, और कार्तिक की जो घरवाली आई वो कैसी? काली। इसलिए ये क्या हो गया? नाराज। और कार्तिक को नाराज नहीं करेंगे, और नहीं करेंगे तो इसे एक भूरी और देंगे, और भूरी एक और देंगे तो यहां कौन सा पक्ष आ जाएगा? शुक्ल पक्ष है। तो मैं यहां लिख देता हूं कार्तिक शुक्ल पक्ष की एकादशी और नीचे भी शुक्ल पक्ष की एकादशी। दोबारा से बता रहा हूं, एकादशी के छह त्योहार याद करना है। निर्जला एकादशी, देवशयनी एकादशी, जल झुलनी एकादशी, तुलसी एकादशी, देवउठनी एकादशी, आंवला एकादशी। फिर आपको बताया कि नीचे नीचे कौन सा महीना आएगा अंतिम में? फाल्गुन, क्योंकि नीचे नीचे का त्योहार है, नीचे आ गया फाल्गुन। फिर स्टार्ट किया ज्येष्ठ से, कौन सा महीना ऊपर है? ज्येष्ठ। ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष की एकादशी। ज्येष्ठ के बाद में अगला महीना आषाढ़, शुक्ल पक्ष की एकादशी। आषाढ़ के बाद में आता है श्रावण, श्रावण को यहां छोड़ दिया, अगला महीना भाद्र, शुक्ल पक्ष की एकादशी। भाद्र के बाद में आश्विन, आश्विन को यहां छोड़ दिया, आश्विन को छोड़ दिया तो आगे आश्विन के बाद में कार्तिक। तुलसी कैसी? काली, काली के लिए कृष्ण पक्ष, एकादशी की एकादशी। इसके बाद में आपको बताया कार्तिक शुक्ल पक्ष की एकादशी, क्योंकि कार्तिक को एक यहां पर दोबारा क्या दे दिया? भूरी। याद रखना, इसके नीचे फाल्गुन शुक्ल पक्ष की एकादशी। तो प्रश्न आपके क्या आएगा कि निर्जला एकादशी कब आती है? ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष की एकादशी को। देवशयनी एकादशी आषाढ़ शुक्ल पक्ष की एकादशी को। जल झुलनी एकादशी भाद्र शुक्ल पक्ष की एकादशी को। तुलसी आपको याद रखना है, तुलसी आते ही काली, तुलसी एकादशी कार्तिक कृष्ण एकादशी। देवउठनी कार्तिक शुक्ल पक्ष की एकादशी को आती है, शुक्ल पक्ष में आते हैं देवउठनी एकादशी। और आंवला एकादशी फाल्गुन शुक्ल पक्ष की एकादशी को। पहला जो पार्ट था उसमें बताया गया था आपको कि त्योहारों का अंत गणगौर से होता है। उसमें आपको इतना ही बताया गया था, मगर गणगौर हमारे राजस्थान में अलग अलग जगह की गणगौर अलग अलग गणगौर प्रसिद्ध है। और वो गणगौर पढ़ेंगे कौन कौन सी गणगौर कौन से जिले की प्रसिद्ध है।
गणगौर। गणगौर गणगौर, इस गणगौर से कई क्वेश्चन बनते हैं। वो क्वेश्चन कौन कौन से बनते हैं? गणगौर कि राजस्थान में महिलाओं का सबसे प्रसिद्ध त्योहार कौन सा है? गणगौर। जबकि राजस्थान का सबसे प्रसिद्ध त्योहार तो होली है, मगर महिलाओं का सबसे प्रसिद्ध त्योहार कौन सा है? गणगौर। सबसे ज्यादा गीत गाए जाने वाला त्योहार कौन सा है? गणगौर। राजस्थान का सबसे प्रसिद्ध त्योहार होली है, मगर महिलाओं का सबसे प्रसिद्ध त्योहार गणगौर है। और राजस्थान में सबसे ज्यादा गीत गाए जाने वाला त्योहार कौन सा है? गणगौर है। गण का मतलब होता है शिव और गौर का मतलब होता है पार्वती, यानी गणगौर पर शिव व पार्वती की पूजा की जाती है। राजस्थान में गणगौर कई प्रकार की प्रसिद्ध है, तो फिलहाल आपको याद रखना है गणगौर। गण का मतलब शिव, गौर का मतलब पार्वती, यानी गणगौर पर किसकी पूजा की जाती है? शिव व पार्वती की पूजा की जाती है। राजस्थान में महिलाओं का सबसे प्रसिद्ध त्योहार है। राजस्थान में महिलाओं का महिलाओं का सबसे राजस्थान में महिलाओं का सबसे प्रसिद्ध त्योहार है, प्रसिद्ध त्योहार है। राजस्थान में महिलाओं का सबसे प्रसिद्ध त्योहार है, सबसे ज्यादा गीत गाए जाने वाला त्योहार है, सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा गीत गाए जाने वाला त्योहार है, यानी सर्वाधिक गीत कौन से त्योहार पर गाए जाते हैं? गणगौर पर गाए जाते हैं। ये जो गणगौर का जो त्योहार है आता कब है? गणगौर चैत्र शुक्ल पक्ष की तृतीया को आता है। गणगौर का त्योहार चैत्र शुक्ल पक्ष की तृतीया को आता है। इस गणगौर में प्रश्न आएगा कि गोहोर की पूजा, गणगौर में गोहोर की पूजा पूजा कितने दिन तक की जाती है? गणगौर में गोहर की पूजा यानी पार्वती की पूजा कितने दिन तक की जाती है? सोलह दिन तक की जाती है। कितने दिन तक? सोलह दिन तक की जाती है। गणगौर का अंतिम दिन, गणगौर का अंतिम दिन क्या कहलाता है? गणगौर का अंतिम दिन, जो लास्ट वाला जो दिन होता है वो क्या कहलाता है? वो लावणी। गणगौर का अंतिम दिन क्या कहलाता है? वो लावणी कहलाता है। प्रश्न कई बार पूछा गया है कि गणगौर के त्योहार पर एक नृत्य किया जाता है, वो कौन सा नृत्य किया जाता है? घूमर नृत्य। या प्रश्न आ सकता है कि घूमर नृत्य सर्वाधिक किस त्योहार पर किया जाता है? गणगौर के त्योहार पर घूमर नृत्य किया जाता है। सबसे ज्यादा गीत गाए जाते हैं। गणगौर में गोहर की पूजा सोलह दिन तक की जाती है। गणगौर का अंतिम दिन वो लावणी कहलाता है और गणगौर में एक नृत्य किया जाता है, उस नृत्य का नाम है घूमर नृत्य है। गणगौर बनाने की कला, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। गणगौर बनाने की कला गणगौर बनाने की कला कहां की प्रसिद्ध है? गणगौर बनाने की कला कहां की प्रसिद्ध है? तो इसका उत्तर है बस्सी, और यह बस्सी चित्तौड़गढ़, बस्सी चित्तौड़गढ़। एक बस्सी जयपुर में है, एक बस्सी चित्तौड़गढ़ में है। जिस तरीके से एक तारागढ़ अजमेर में है, एक तारागढ़ बूंदी में है, जिस तरीके से एक शाहपुरा जयपुर में, एक शाहपुरा भीलवाड़ा में, उसी तरीके से एक बस्सी चित्तौड़गढ़ में, एक बस्सी जयपुर में है। याद रखना, गणगौर बनाने की कला कहाँ की प्रसिद्ध है? बस्सी गांव चित्तौड़गढ़ की प्रसिद्ध है। गणगौर, गण का मतलब शिव और गौर का मतलब पार्वती। गणगौर पर शिव व पार्वती की पूजा की जाती है। राजस्थान में महिलाओं का सबसे प्रसिद्ध त्योहार है, सबसे ज्यादा गीत गाए जाने वाला त्योहार गणगौर है। गणगौर का त्योहार आता कब है? चैत्री शुक्ल पक्ष की तृतीया को आता है। गणगौर से एक दिन पहले सिंजारा आता है, तीज से एक दिन पहले सिंजार आता है। याद रखना, चैत्री शुक्ल पक्ष की तृतीया को गणगौर का त्योहार आता है। गणगौर के त्योहार में गोहर की पूजा सोलह दिन तक की जाती है। गणगौर का अंतिम दिन क्या कहलाता है? वो लावणी कहलाता है। बोलो क्या कहलाता है? वो लावणी कहलाता है। इस गणगौर के त्योहार पर एक नृत्य किया जाता है और उस नृत्य का नाम है घूमर नृत्य। ये घूमर नृत्य वही नृत्य है जिसे राजस्थान का लोक नृत्य कहते हैं, नृत्यों की आत्मा कहते हैं, नृत्यों का सिरमौर कहते हैं, नृत्यों का हृदय कहते हैं। इसे याद रखना, मध्य एशिया में तो मरग या भरग नृत्य के नाम से जाना जाता है। ये वही घूमर नृत्य है जिसे सामंत शाही या रजवाड़ा नृत्य के नाम से जाना जाता है। तो याद रखना, घूमर नृत्य किस त्योहार पर किया जाता है? गणगौर के त्योहार पर घूमर नृत्य किया जाता है। गणगौर बनाने की कला बस्सी गांव चित्तौड़गढ़ की प्रसिद्ध है, जबकि एक बस्सी जयपुर में भी है। और बस्सी जो जयपुर है वो किसके लिए प्रसिद्ध है कि राजस्थान में टमाटर की सबसे बड़ी मंडी बस्सी जयपुर में है। तो राजस्थान का प्रथम गौ प्रजनन केंद्र भी बस्सी जयपुर में है, मगर ये बस्सी कहां पर है? चित्तौड़गढ़ में है, जो गणगौर बनाने की कला बस्सी गांव चित्तौड़गढ़ की प्रसिद्ध है। हमारे राजस्थान में गणगौर कौन कौन सी प्रसिद्ध है? नंबर एक, नंबर एक पर बिना ईसर की गणगौर, बिना ईसर की गणगौर, बिना ईसर की गणगौर कहां की प्रसिद्ध है? जैसलमेर। बिना ईसर की गणगौर कहां की प्रसिद्ध है? जैसलमेर। ईसर का मतलब क्या होता है? शिव। ईसर का मतलब होता है शिव। तो प्रश्न आपके आएगा कि राजस्थान का एकमात्र जिला बताओ जहां केवल पार्वती की ही पूजा की जाती है, वह कौन सा जिला है? जैसलमेर। क्योंकि गण गौर, गण का मतलब शिव, गौर का मतलब पार्वती, यानी शिव की तो पूजा नहीं की जाती है तो फिर बच गई कौन? पार्वती। इसलिए बिना ईसर की गणगौर जैसलमेर की प्रसिद्ध है। ये जो बिना ईसर की गणगौर है, गणगौर के त्योहार के दूसरे दिन आती है, यानी बोले तो कब आएगी? चैत्र शुक्ल पक्ष की चतुर्थी। क्योंकि चैत्र शुक्ल पक्ष की तृतीया को तो गणगौर आती है, मगर चैत्र शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को बिना ईसर की गणगौर जैसलमेर की प्रसिद्ध है। जो बिना ईसर की गणगौर की सवारी निकाली जाती है जैसलमेर में, कब निकाली जाती है? चैत्र शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को। तो आपको याद रखना, बिना ईसर की गणगौर कहां की प्रसिद्ध है? जैसलमेर। नंबर दो, गुलाबी, गुलाबी गणगौर, गुलाबी गणगौर कहां की प्रसिद्ध है? गुलाबी गणगौर नाथ द्वारा, नाथ द्वारा, और ये नाथ द्वारा कहां पर है?
राजसमंद। गुलाबी गणगौर नाथ द्वारा राजसमंद की प्रसिद्ध है। आपको यहां याद रखना है, गुलाबी सी कई क्वेश्चन भी बनते हैं। गुलाबी नगरी जयपुर को कहते हैं, ये आरएस में पूछा गया था क्वेश्चन। गुलाबी गणगौर, गुलाबी नगरी जयपुर को कहते हैं, मगर गुलाबों की नगरी, ध्यान से सुनना, गुलाबी नगरी जयपुर को कहते हैं तो गुलाबों की नगरी पुष्कर को कहते हैं, तो गुलाब महल कोटा में है, तो गुलाब बाग उदयपुर में है, तो गुलाबी गणगौर नाथ द्वारा राजसमंद की प्रसिद्ध है। गुलाबी नगरी जयपुर, गुलाबों की नगरी पुष्कर, गुलाब महल कोटा, तो गुलाब बाग उदयपुर में, तो गुलाबी गणगौर नाथ द्वारा राजसमंद की प्रसिद्ध है। यह गुलाबी गणगौर का जो त्योहार आता है, कब आता है? गुलाबी गणगौर का जो त्योहार आता है चैत्र शुक्ल पक्ष की पंचमी को। तो प्रश्न आ सकता है कि गुलाबी गणगौर जो नाथ द्वारा राजसमंद की प्रसिद्ध है, यह त्योहार कब मनाया जाता है? चैत्री शुक्ल पक्ष की पंचमी को। यानी गणगौर का त्योहार चैत्र शुक्ल तृतीया को, फिर चैत्र शुक्ल चतुर्थी, इसके बाद में चैत्र शुक्ल पंचमी को गुलाबी गणगौर नाथ द्वारा राजसमंद की प्रसिद्ध है। इसके बाद नंबर तीन पर दिहिंगा गणगौर, दिहिंगा गणगौर कहां की प्रसिद्ध है? दिहिंगा गणगौर कहां की प्रसिद्ध है? उदयपुर व जोधपुर की प्रसिद्ध है। उदयपुर व जोधपुर की प्रसिद्ध है। उदयपुर बोले तो मेवाड़ और जोधपुर बोले तो मारवाड़। यह जो धींगा गणगौर है वो राज सिंह के काल में आरंभ हुई थी। मेवाड़ का जो शासक था राज सिंह सोलह सौ बावन से सोलह सौ अस्सी तक। धींगा गणगौर का जो त्योहार आता है वो कब आता है? यह धींगा गणगौर का त्योहार चैत्र में ना कर यह आता है वैशाख में। वैशाख कृष्ण पक्ष में आता है। यह बात याद रखना, शुक्ल पक्ष की तृतीया को, वैसा कृष्ण पक्ष की तृतीया को धींगा गणगौर का त्योहार आता है जो उदयपुर व जोधपुर की प्रसिद्ध है। तो आपको देखो प्रसिद्ध गणगौर याद करनी है, बिना ईसर की गणगौर जैसलमेर, गुलाबी गणगौर नाथ द्वारा राजसमंद और धींगा गणगौर उदयपुर व जोधपुर। बिना ईसर की गणगौर कब आती है? चैत्र शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को। गुलाबी गणगौर चैत्र शुक्ल पक्ष की पंचमी को और धींगा गणगौर वैसा कृष्ण पक्ष की तृतीया को। इसके अलावा और भी गणगौर हैं। नाथ द्वारा में तो छोटी गणगौर और भी होते हैं, जिन्हें चूंदड़ी की गणगौर, वो भी नाथ द्वारा की प्रसिद्ध है। हरी गणगौर, वो भी नाथ द्वारा की प्रसिद्ध है। केसरिया गणगौर, वो भी नाथ द्वारा की प्रसिद्ध है और गुलाबी गणगौर भी नाथ द्वारा की, मगर प्रसिद्ध है गुलाबी गणगौर नाथ द्वारा राजसमंद की प्रसिद्ध है। इसके अलावा पीली गणगौर, पीली गणगौर, इसमें वैसे इतना याद रखना कि ये गणगौर प्रसिद्ध कहां की है। पीली गणगौर बाड़मेर, पीली गणगौर बाड़मेर। बारह मासी गणगौर, बारह मासी गणगौर, बारह मासी गणगौर, बैसे बारह मासी बैसे बीकानेर, बारह मासी गणगौर बीकानेर। पीली बाड़मेर, पीली बाड़मेर, बारह मासी गणगौर बीकानेर। और एक गणगौर और याद रखना, हाड़ो ले डूबी गणगौर, ले डूबी गणगौर। हाड़ो ले डूबी गणगौर कहां की प्रसिद्ध है? बूंदी की प्रसिद्ध है। हाड़ो ले डूबी गणगौर कहां की प्रसिद्ध है? बूंदी की प्रसिद्ध है। तो आपको गणगौर कितनी याद करनी है? छह गणगौर याद करनी है। बिना ईसर की गणगौर जैसलमेर, गुलाबी गणगौर नाथ द्वारा राजसमंद, दिहिंगा गणगौर उदयपुर व जोधपुर, पीली गणगौर बाड़मेर, पीली बाड़मेर, पीली बाड़मेर, बैसे बारहमासी बैसे बीकानेर, बारहमासी गणगौर बीकानेर। और हाड़ो ले डूबी गणगौर बूंदी की प्रसिद्ध है। हाड़ो ले डूबी गणगौर कहां की प्रसिद्ध है? बूंदी की प्रसिद्ध है।
आज जो पढ़ाया गया है, मैं एक बार वापस आपको रिवीजन करवा रहा हूं। सबसे पहले आज आपको बताया गया था श्रावण के त्योहार। श्रावण में कौन कौन से त्योहार आते हैं तो आपको याद रखना है श्रावण के कितने त्योहार ये आपको याद करने हैं, चार त्योहार याद करने। कितने? चार। सबसे पहले नागपंचमी, निडरी नवमी, हरियाली अमावस्या, रक्षाबंधन। रक्षाबंधन का दूसरा नाम है नारियल पूर्णिमा। यानी आपको याद रखना है श्रावण में सबसे पहले नाग आएंगे, नाग को खाने के लिए नेवले आएंगे, खाने के बाद में चारों तरफ हरियाली आ जाएगी, हरियाली आने के बाद में बहन अपने भाई के क्या बांधेगी? राखी यानी रक्षा बंधन। आपको इतना पता लग गया कि ये जो त्योहार है वो कौन से महीने के हैं, श्रावण के चल रहे हैं। नाग आपको यहां पर बताया कि नाग कैसे? काले। काले के लिए कौन सा पक्ष आ जाएगा? कृष्ण पक्ष है। नेवले भी कैसे आए? काले। काले के लिए कृष्ण पक्ष है। फिर पंचमी की पंचमी, नवमी की नवमी, अमावस्या की अमावस्या और पूर्णिमा की पूर्णिमा। यानी नाग पंचमी श्रावण कृष्ण पंचमी को आती है, निडरी नवमी श्रावण कृष्ण नवमी को आती है, हरियाली अमावस्या श्रावण की अमावस्या को आती है, रक्षाबंधन श्रावण की पूर्णिमा को आती है, नाग पंचमी का मेला मंडोर में बढ़ता है। मंडोर कहां पर है? जोधपुर। अगला जो अपना टॉपिक चलेगा वो चलेगा राजस्थान के प्रमुख मेले। उसमें जितने भी जो मेले आते हैं कि नाग पंचमी को कौन कौन से मेले बढ़ते हैं वो सारे आपको बताया जाएगा। इसके बाद आपको बताया गया एकादशी। एकादशी का मतलब होता है ग्यारह से। एकादशी में आपको याद रखनी है छह एकादशी: निर्जला एकादशी, देवशयनी एकादशी, जल झूलनी एकादशी, तुलसी एकादशी, देवउठनी एकादशी, आंवला एकादशी। आपको क्रम से याद करने के लिए मैंने बताया कि सबसे पहले निर्जला, निर्जला करेंगे देवशयनी के लिए जल व तुलसी से देव को उठाएंगे, सुबह का नाश्ता आंवला से करवाएंगे। तुलसी कैसी है यहां पर आपको याद रखना है, काली है। तुलसी कैसी है? काली है। याद रखना नीचे नीचे का त्योहार है, नीचे नीचे का महीना कौन सा आता है? फाल्गुन आता है। इसके बाद में आपको बताया ऊपर से स्टार्ट करेंगे ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष की एकादशी। ज्येष्ठ के बाद में अगला महीना आता है आषाढ़ शुक्ल पक्ष की एकादशी। आषाढ़ के बाद में श्रावण, श्रावण के त्योहार आपको पहले लिखा चुका, श्रावण को यहां छोड़ दिया। इसके बाद में भाद्र शुक्ल पक्ष की एकादशी, भाद्र के बाद में आश्विन को छोड़ दिया, अगला महीना जाता है कार्तिक। तुलसी कैसी? काली। काली के लिए कृष्ण पक्ष और एकादशी। फिर आपको मैंने बताया था कि कार्तिक यहां पर नाराज हो गया क्योंकि कार्तिक के जो घरवाली वो कैसी आ गई? काली, और इन सब की आ गई सुंदर सुंदर, इसलिए कार्तिक को एक और दे दे। तो यहां पर क्या लिखा था? शुक्ल पक्ष, कार्तिक शुक्ल एकादशी, फाल्गुन शुक्ल पक्ष की एकादशी।
इसके बाद में आपको बताया गया गणगौर। गण का मतलब शिव और गौर का मतलब पार्वती, यानी गणगौर पर शिव व पार्वती की पूजा की जाती है। राजस्थान में महिलाओं का सबसे प्रसिद्ध त्योहार है गणगौर। याद रखना, गणगौर पर सबसे ज्यादा गीत गाए जाते हैं। गणगौर पर सबसे ज्यादा गीत गाए जाते हैं। गीत गाए जाने वाला त्योहार कौन सा है? सबसे ज्यादा गणगौर। गणगौर में गौर की पूजा कितने दिन तक होती है? सोलह दिन तक होती है। गणगौर का अंतिम दिन क्या कहलाता है? वो लावणी कहलाता है। क्या कहलाता है? वो लावणी। गणगौर के त्योहार पर एक नृत्य किया जाता है, वो कौन सा नृत्य किया जाता है? घूमर नृत्य किया जाता है। गणगौर बनाने की कला कहाँ की प्रसिद्ध है? बस्सी गांव की प्रसिद्ध है। बस्सी गांव कहां पर है? चित्तौड़गढ़, जबकि एक बस्सी कहां पर है? जयपुर में है। इसके बाद में आपको बताया गया गणगौर हमारे राजस्थान में कई प्रकार की प्रसिद्ध है। बिना ईसर की गणगौर जैसलमेर की प्रसिद्ध है। बिना ईसर, बिना का ईसर का मतलब होता है शिव। याद रखना, राजस्थान के एकमात्र ऐसा जिला का जहां पर केवल पार्वती की पूजा की जाती है वो जैसलमेर। बिना ईसर की गणगौर जैसलमेर, जो चैत्र शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को आती है। गुलाबी गणगौर नाथ द्वारा राजसमंद की प्रसिद्ध है, चैत्र शुक्ल पंचमी को आती है। गुलाबी नगरी जयपुर को कहते हैं, गुलाबों की नगरी पुष्कर को कहते हैं, गुलाब महल कोटा में है, गुलाब बाग उदयपुर में है। तो याद रखना, आपको बताए गुलाबी गणगौर नाथ द्वारा राजसमंद की प्रसिद्ध है। धींगा गणगौर उदयपुर व जोधपुर की प्रसिद्ध है। धींगा गणगौर का त्योहार वैशाख कृष्ण पक्ष की तृतीया को आता है। पीली गणगौर बाड़मेर, पीली बाड़मेर, बारह मासी बीकानेर और हाड़ो ले डूबी गणगौर बूंदी की प्रसिद्ध है। नाथ द्वारा में और भी गणगौर आती हैं, जैसे चुंदड़ी की गणगौर नाथ द्वारा की ही प्रसिद्ध है। याद रखना, हरी गणगौर नाथ द्वारा की ही प्रसिद्ध है। और याद रखना, केसरिया गणगौर भी नाथ द्वारा की प्रसिद्ध है। और नाथ द्वारा कहां पर है? राजसमंद में है। नाथ द्वारा का प्राचीन नाम सिहाड़ है। नाथ द्वारा का प्राचीन नाम क्या है? सिहाड़।